Tejashwi Yadav के पार्टी राष्ट्रीय जनता दल के एक बड़े नेता और सांसद को कैमूर जिले का एक थाना प्रभारी ये कह देता है कि आपके जैसा सांसद और विधायक मैं अपने जेब में लेकर घूमता हूं, जाइए जहां कंप्लेन करना है कर लीजिए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। सोशल मीडिया पर जब से ये खबर आई है तब से इस बात की चर्चा शुरू हो गई है कि पुलिस वालों का मन क्या इतना ज्यादा बढ़ गया है कि अब एक सांसद और विधायक उनको समझ में नहीं आ रहा है, और एक सांसद जब उस पुलिस वाले के पास फोन कर रहा है तो वो पुलिस वाला सांसद को ही धमका दे रहा है। और उसके बाद इस बात की भी चर्चा चल रही है कि जब एक पुलिस प्रभारी जो है, थाना प्रभारी जो है, वो एक सांसद को धमका सकता है तो फिर आम लोगों का क्या ही होता होगा। अब पूरी खबर क्या है, इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। Tejashwi यादव की पार्टी राष्ट्रीय जनता दल के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं जगदानंद सिंह, उनके बेटे Sudhakar Singh जो बक्सर से सांसद बनकर के इस बार सदन पहुंचे हैं, वो कैमूर जिले के रामगढ़ थाना प्रभारी को एक केस के सिलसिले में फोन करते हैं और फोन पर थाना प्रभारी जो हैं तैस में आ जाते हैं और उसके बाद सांसद की ही क्लास लगा देते हैं। अब पूरा मामला क्या है ये समझ लीजिए। दरअसल Sudhakar Singh को किसानों ने कंप्लेन किया था, रामगढ़ थाना क्षेत्र के किसानों ने, कि रात के 12 बजे के बाद जो है रामगढ़ थाना के प्रभारी जो है वो आते हैं और किसानों को धमकी देते हैं। और इस मामले में जब सांसद Sudhakar Singh ने थाना प्रभारी को फोन किया तब इस बात को लेकर के बवाल शुरू हुआ और थाना प्रभारी से जब सवाल किया गया तब उसने सांसद को यह कह दिया कि आपके जैसा सांसद और विधायक मैं जेब में लेकर के घूमता हूं, जहां कंप्लेन करना है कर लीजिए, हमको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, हमको किसी से कोई डर नहीं है। तब Sudhakar Singh एक पत्र लिखते हैं और पत्र कैमूर जिले के डीएसपी के नाम पर लिखते हैं और उनको ये बताते हैं कि रामगढ़ थाना प्रभारी जो है वो उन्होंने अभद्रता की है सांसद के साथ और उनकी बदतमीजी जो है इस हद की है कि एक सांसद और विधायक के बारे में वो ये कह रहे हैं कि ऐसे ऐसे सांसद और विधायकों को मैं जेब में लेकर के घूमता हूं। और इस बात को लेकर के जब वो कैमूर जिले के डीएसपी से शिकायत करते हैं तब सोशल मीडिया पर इस बात का सवाल उठने लगता है कि जो थाना प्रभारी एक सांसद से ऐसे बात कर सकता है, एक विधायक को जेब में रखने की कह सकता है, तो वो आम लोगों से कैसे बात करता होगा और फिर क्या करता होगा। सांसद Sudhakar Singh ने यह भी बताया कि कुछ दिन पहले उनको किसी व्यक्ति ने जान से मारने की धमकी दी थी फोन पर और उसका केस भी रामगढ़ थाना में दर्ज करवाया था, लेकिन इस पर भी अभी तक कोई अपडेट नहीं आया, केस की कोई जानकारी जो है साझा नहीं की गई। इन सभी चीजों का जिक्र करते हुए सांसद Sudhakar Singh जो हैं वह कैमूर जिले के डीएसपी को पत्र लिखते हैं और कार्रवाई करने की मांग करते हैं। कहते हैं कि रामगढ़ प्रभारी जो है थाना के, उन पर कार्रवाई की जानी चाहिए क्योंकि वो सांसद से अभद्रता के साथ बात कर रहे हैं और ऐसे फिर आम लोगों से कैसे बात करते होंगे। अब सोशल मीडिया पर इन सब चीजों को लेकर के बवाल कट रहा है और अब देखना ये दिलचस्प होगा कि जो Tejashwi Yadav प्रदेश में होने वाले आपराधिक घटनाओं का जिक्र करते हैं आए दिन सोशल मीडिया के माध्यम से, वो इस मुद्दे को कैसे उठाते हैं और इस पर उनका क्या टीका टिप्पणी आता है। फिलहाल जनता दल यूनाइटेड या फिर अन्य किसी पार्टी की तरफ से इस पर अभी कोई बयान नहीं आया है, लेकिन अगर सच में ऐसा हुआ है तो आप खुद सोच लीजिए कि ये कैसी बात है कि एक सांसद और विधायक को जब एक थाना प्रभारी धमका देता है और ये कहता है कि आपके जैसे लोगों को हम जेब में लेकर के चलते हैं, तो फिर सच में आम लोगों के साथ क्या हो रहा होगा। अब आप इन खबर को कैसे देखते हैं, Sudhakar Singh के बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट करके हम तक भेज दीजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।